हेलो दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हिंदू धर्म में हर त्यौहार को बहुत श्रद्धा और भक्ति से मनाने की परंपरा है। सो दोस्तों, सकट चौथ कब है और सकट चौथ पूजा विधि शुभ मुहूर्त क्या है? इस साल 2024 में सकट चौथ 29 जनवरी को सोमवार को रखा जाएगा। तो दोस्तों, सकट चौथ व्रत में भगवान श्री गणेश की विधि विधान से पूजा की जाती है और इस दिन चंद्रमा को अर्घ देकर संतान की खुशहाली की कामना की जाती है और अपनी संतान और परिवार की सलाम सलामती के लिए यह व्रत रखा जाता है। सकट चौथ व्रत 29 जनवरी 2024 सोमवार को रखा जाएगा ये व्रत। और कहते हैं कि सकट चौथ व्रत करने से संतान के कष्ट कटते हैं। इस व्रत के प्रभाव से संतान के जीवन में आने वाले बाधाएं दूर होती हैं और सकट चौथ को सकट सकटा चौथ, माघी चौथ, तिल चौथ और तिलकुट चौथ के नाम से जाना जाता है। और सकट चौथ के दिन भगवान श्री गणेश की विधि विधान से पूजा की जाती है। और भी कहा जाता है कि सकट चौथ व्रत रखने से भक्तों की मनोकामना पूरी होती है। सकट चौथ का शुभ मुहूर्त क्या है? तो साल 2024 में माघ, हमारे पंचांग के अनुसार माघ माह के कृष्ण पक्ष की सकट चतुर्थी तिथि की शुरुआत 29 जनवरी 2024 को सुबह छः बजकर दस मिनट से होगी और अगले दिन इसका समापन तीस जनवरी 2024 को सुबह आठ बजकर चौवन मिनट पर होगा। और सकट चौथ में चंद्रोदय का टाइम क्या है? तो सकट चौथ के दिन चंद्रोदय का समय रात को दस नौ बज के दस मिनट पर चंद्रोदय होगा। सो दोस्तों, सकट चौथ का व्रत माघ मास की चतुर्थी तिथि को रखा जाता है और पैस माघ खत्म होने पौष माघ खत्म होने के बाद इस व्रत को किया जाता है और इस साल सकट चौथ उनतीस जनवरी को रखा जाएगा। और इस व्रत में महिलाएं निर्जला व्रत रख रखकर भगवान गणे गणेश और सकट माता की पूजा करती हैं। सभी माताएं अपनी संतान के लिए यह व्रत रखती हैं और उनकी लंबी उम्र की कामना करती हैं। और ऐसा कहा जाता है कि इस दिन गण इस दिन गणपति जी ने देवताओं का संकट दूर किया था और इस दिन प्रसाद में तिल कूटा बनाया जाता है और उसी का भोग गणपति जी को लगाया जाता है। और ये भी मान्यता है कि सकट चौथ के दिन भगवान गणेश जी को तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का आशीर्वाद आशीर्वाद प्राप्त हुआ था।
तभी से यह तिथि गणपति पूजन की तिथि बन गई है और कहा जाता है कि इस दिन गणपति जी किसी को खाली हाथ नहीं जाने देते, इसलिए माताएं इस दिन निर्जला व्रत रहकर अपने पुत्र की दीर्घ आयु की कामना करती हैं और इस दिन पूरे दिन निर्जला रहकर चंद्र दर्शन होने पर चंद्रदेव को अर्घ देकर तिल का प्रसाद ग्रहण किया जाता है और सकट चौथ के दिन और सकट चौथ के दिन तिल का दान करना बहुत ही शुभ माना गया है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों हमारी वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अब अब इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को राधे राधे, जय श्री कृष्णा।